साथियों, जीवन हमें कई वार अप्रत्यासित मोड पर लागर खड़ा कर देता है। सब कुछ बदल जाता है। करोना ने अनेकों लोगों के जीवन में, अनेकों परिवारों में ऐसा ही कुछ किया है। मैं जानता हूँ, करोना की वज़से, जिनोंने अपनों को खोया है, उनके जीवन में आया ये बढ़लाव, कितना मुश्किल है, कितना कठीन है। हर दिन का संगर्श, पल-पल का संगर्श, नई-नई चनोतियां, हर दिन के तफस्या, आज जो बच्चे हमारे साथ हैं, जिनके लिए ये कारिकम हो रहा है, उनकी तकलीप शब्दों में कहना मुश्किल है। जो चला जाता है, उसकी हमारे पास सरफ चंद यादे ही रह जाती हैं, लेकिन जो रह जाता है, उसके सामने चुनोतियों का अंबार लग जाता है। आइसी चुनोतियों में, PM Cash for Children, आप सभी ऐसे कुरोना प्रभावित बच्चों के मुश्किले कम करने का एक छोटा सा प्रयास है, जिनके माता और पिता दोनों नहीं रहे। साथियों, PM Care for Children, इस बात का भी प्रतिविम है, कि हर देश मासी पूरी सम्वेदन सिल्टा से आपके साथ है। मुझे संतोस हैं कि बच्चों की अच्छी और अबादित पढ़ाई के लिए उनके घर के पास के ही सरकारी या फिर प्राइवेट स्कुलों में उनका एडमिशन कराया जा चुका है। PM केर्स के जरिये ऐसे बच्चों की कौपी, किताबों और युनिफॉर्म के खर्चों को भी उठाया जाएगा। अगर किसी को प्रोफेशनल कोर्स के लिए, हायर एजुकेशन के लिए, एजुकेशनल लोन चाहिए होगा, तो PM केर्स उसमें भी मदद करेगा। रोज मरा की दूसरी जरुतों के लिए, अंतिया योजनाओं के माध्यम से, उनके लिए, चार हजार रुपिये हर महिने की वबस्ता भी की गई है। साथियों, ऐसे बच्चे जब अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी करेंगे, तो आगे बविश के सपनों के लिए, और भी पैसों की जरुरत होगी। इसके लिए, 18 साल से 23 साल तक के युवाओं को हर महिने स्टाइपन मिलेगा। और जब आप 23 साल के होंगे, तब 10 अलाख रुपिया एक साथ आपको मिलेंगे। साथियों, एक और बड़ी चिंता स्वास्थ से जूड़ी भी बनी रहती है। कभी कोई बीमारी आ गई, तो इलाज के लिए पैसे चाहिए होते हैं। लेकिन किसी भी बच्चे को, उनके गार्यंस को उसके लिए भी परशान होने की जरूत नहीं है। PM Care for Children के माद्यम से आपको आईश्मान हेल्ट कार्ड भी दिया जा रहा है। इस कार्ड से पांच लाख तक के इलाज की मुप्त सुविधा भी आप बच्चों को मिलेगी। साथियों, इन सब प्रयासों के बीच हमें ऐसास है कि कई बार बच्चों को भावनात्मक सयोग और मानसिक मारदर्शन की भी जरूरत पढ़ सकती हैं। परिवार के बड़े बुजुर्ग तो है ही नहीं। लेकिन एक कोशिस सरकार ने करने का प्रयास किया है। इसके लिए एक विशेश समवाद सेवा शुरूर की है। समवाद हिल्प लाइन पर विशेश सग्यों से बच्चे मनोवग्यानिक विशों पर सना ले सकते हैं। उनसे चर्चा कर सकते हैं। सल्प्ट कर सकते हैं। स्यूर कर सकते हैं।